नमस्कार दोस्तों मैं आज आपको बताने जा रहा हूं पती को या प्रेमी को वशी करन किस प्रकार से कर सकते हैं पती या प्रेमी, कोई भी इसी भी इंसान को आप वस में कर सकते हैं, मैं पंडी सुरेश भाई तांतरिक्त आपको एक अचुप परियोग बताने जा रहा हूँ, यूटूब में आपने बहुत से परियोग देखे होंगे, लेकिन मेरे को नहीं लग रहा है कि कोई भी परियोग को पहले पुब्लिक के उपर आजमाते हैं, रोज के हमारे पास में बहुत से क्लाइट आते हैं, हमारी तंतर साला में, तो उसमें हम पहले परियोग आजमाते हैं, परिक्षन करने के लिए उनको देते हैं, सफर होने के बाद में, अच्छा परिणा मिलने के बाद में हम उस परियोग को बताते हैं ताकि आप उस परियोग को करके अपने पती या प्रीमी को वस्ट में पर सकते हैं यह परियोग कारगर है सफल है सिद्ध है उसके लिए आपको जुरुत पड़ेगी एक लिंगू की प्रियोग इंद्रजाल की पते का फोटो और यह बिल्ली की जड़ आती है इसको बिल्ली की जड़ की जुरुत पड़ेगी इसमें यह सबसे विश्व का सबसे आउर्फुल तल्तर परियोग है वशीकर्ण का और इसमें जुरुद पढ़ेगे कस्तूरी गंदगी तो इस प्रयोग दोस्तों इस प्रकार से है पहले आप अपने पती का नाम लिबू पे लिख दीजिए जैसे पती का नाम है लक्ष्मन और अपना नाम लिख दीजिए लक्ष्मन प्लस आपका नाम जैसे कवीता इस प्रकार से नाम लिख देने के बाद में उसको बिल्ली की जड़ के उपर इस प्रकार से रख दीजिए लिम्मो को ऐसे हैं और कश्तूरी गंद हपवन की जौ तिल में पूजा की दुकान पे मिलते हैं उसमें हवन का सामान तोड़ा से ले लिए और थोड़ी सी इस प्रकार से अगनी प्रजलीद कर लिए और उसके अंदर कस्तूरी गंद मिला लिए कस्तूरी गंध को प्रस्तूरी के बाद में अपने उपर आप पुरपती या प्रेमी को भसने करना चाहरे तो अपने उपर साथ बार गुमा लिए निंगु को चल्ड को इस प्रकार से सेवन टाइप स्क्लॉप वाइक सेवन टाइप एक दो टीन चार पांट छेंग साथ जमीन पर रख दीजिए इंद्रजाल को और पती के या प्रेमी के फोटो को इस प्रकार से रख दीजिए आपका पती या प्रेमी इस कदर आपके वस में हो जाएगा जैसे मकड के जाने में कोई जी जन्तु फस जाता है उसी प्रकार आपका पती अगर कोई एक्स्ट्रा लव अफेर है या कोई प्रेमी का एक्स्ट्रा लव अफेर है आपको कम चाहने लग गया है उसका रुजाद प्यार कम हो गया है तो भी ये प्रियोग कर सकते हैं यह उसने अपके पती के उपर इसी हैं कि दो चीछ मस्किल से मिलती एक इंदर जाल और ये विलल्ञ की जड़ दो चीछ हड़ी मुस्किल से मिलती हैं हर ऐ कर्ёт दू град ऑर यह कस्तुरि गंद प्रयोकयूद्श प्रटार्ट से है जोस्त बस यह एक ऐसे लगाना है और एकके प्रफ्ट अंठि विर्ने गहां है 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 जड़्षमा इंभी लंगक्ष मुझें नाम है आपका नाम कभी ता प्रकार ने स्नद्रिया देविघ और पसक्य नाम का से सफाह मुखन का मागशयक लंग अपश्चली माता का नाम देना है पत्ति का नाम ओम नमो कामाक्ष्या देवी मम पती लक्ष्मन मम सरीर मन मस्तक्ष्य वश्य कुरु कुरु स्वाहा ओम नमो कामाक्ष्या देवी मम पती मम वश्य सरीर मन मस्तक्ष्य वश्य कुरु कुरु स्वाहा इस प्रकार से 108 आहुती इसके अंदर देनी है कस्तुरी गन की अगनी के अंदर 108 आहुती होने के बाद में एस पती को फोटो देपते हुए इंदर जाग में आहुती देनी है फिर उसके बाद में यह लिंबु को उस हखनी के उपर साथ बार गुमा देजेए और इस लिंबु को जो आप बिश्तर के उपर सोते हैं जिस बिश्तर के उपर आप पती और पत्नी पी न लुम्भू को और स्टड़ लाल थागे में बादना है शुकृवार के दिन प्रयूप करना हैँ यह मोच के दिन प्रयूप करना है पृद उसके बाद में सद्ट लुम्भू को चीर कर इस बाद के पर ठीतार च्चिश परकार से कारगा और सपल्य यह लिम्बू का रस पीने के बार पती हमेशा के लिए आपके इस इंद्र जाल के परियोग में वस्ट में हो जाएगा अगर यह परियोग आपको समझ में नहीं आता है तो हमें इस हमेर से संभर्थ करें हम आपको बताएंगे किस प्रकार से करना है और अगर यह परियोग आप हमें संपर करें फॉन करें वाट्सेप करें हमारा नंबर निचे लिंक में दिया हुआ है और हम आपको यह परियोग करके देंगे वस्ट में करके देंगे हम भी आपकी साहिता करेंगे और आपको यह परियोग 100% सफल और सिद्ध करके बताएंगे और यह जीवन परिय परियोग का अस्तव रहता है लाइक टाइप परियोग वशी कर रहेंगे नमस्कार अगर आपको हमारा ये यूटूब चैनल पसंद आया हो तो आप इसको लाइक करें और सेर करें सब्क्राइब करें नमस्कार